वेलकम करता हूँ सारे एंड्रोइड यूजर्स का अज फाइनली मैं लिया हूँ जीटियेस एंड्रियास एंड्रोइड के लिए आपके PC एंवारमेंट का एक ग्राफिक्स मोटपेक अब ये ग्राफिक्स मोटपेक ना बहुत ज़्यादा यूनिक होने वाला है क्योंकि इसक के अंदर आप अपने एंड्रोइड वाले गेम को अपने PC के एंवारमेंट से आप पूरा का पूरा सिमिलर पाओगे जिसे कि आप मेरे गेमप्ले में देख पा रहे हूँ ये वाला गेमप्ले एंड्रोइड के अंदर रिकॉर्ड हुआ है बट ऐसा लग रहा है कि ये गेम पीसी में खेला गया है बड़ ऐसा नहीं है ये गेम एक्चुली एंड्रोइड का है और ये मोटपेक से हमने इस वाले गेम को एक PC एंवारमेंट या पर प्रोवाइड कर दिया है ना ये गेम के साथ में जब आप मिशन कंप्लेट करोगे न तो आपको फिल लएगा कि आप अब ये गेम ना पीसी के अंदर खेल रहे हो ना कि अपने एंड्रोइड डिवाइस के अंदर खेल रहे हो अब ये मोटपेक इस वाले गेम को स्पेशल इसलिए बनाता है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा नैचुरल है और इसमें कोई भी एसी एक्स्टरनल वियकल या एक्स स्टाइल का मोटपेक हमें आज की इस वीडियो में देखने के लिए मिल जाता है तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं मैं आपको सबसे पहले इसके इंस्टॉलेशन के बारे मता देता हूं क्योंकि आपने गेम प्ले तो या पर देखी लिया है उसके अलावा यह पर मैं वीडियो इसको देख पाऊंगे नाव अभी जो एक इंपोर्टन चीज है वह बता दूं यहाँ पर यह जो गेम वर्जोन है वह जीटी सेने रियास क्लासिक वर्जर 1.7 अब यहाँ पर आपको डिस्क्रिप्शन में देखने के लिए मिल जाएंगे जिन्हों ने इसको डब आपको यहाँ पर कुछ टेक्शर जो है PC वाले से एड कर दिए गये है जिसे कि TXT.TXT, Mobile TXT जो फाइल होती है वो औरीजनल PC गेम से यहाँ पर इस वाले गेम के अंदर यहाँ पर डाली गई है औरीजनल मैप आपको देखने लिए मिल जाएगा आइकन्स जो मैप के अंदर होते हैं वो भी देखने के लिए मिल जाएगा कुछ लो रजूलेशन के चीजे भी एड करी गई है जिससे आपका गेम और ज्यादा PC वाला लगेगा और आप अपने गेम को एक बहुत अच्छ अच्छी के हैं वो भी आपके मोबाइल के अंदर एड़ कर दिये गया है और उसके अलावा यहां पे जो कार्स के अंदर गलेर होता है उसको भी जाए आ अपको नहीं होता है जैसा कि और जो ग्राफिक स्मॉड करते है उसी मेतड के साथ मैं आप लीकुर इसलॉल करना है औ और अगर आपको installation के उपर एक tutorial चाहिए तो इस tutorial का link भी मैंने description में provide कर दिया है जिससे आप उस पूरे tutorial को देख करके अपनी game के अंदर इस वाले mode को install कर पाओगे यहाँ पे हमने बात करते करते हमने installation को भी complete कर लिया है और उसके अलावा मैंने आपको इसके features के बारे में भी बता दिया है और उसके अलावा हमने पूरा gameplay तो देखी लिया है अगर आप भी तक चैनल को subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe करके bell notification को all पे जरू कर दे जिससे आपको ह अब हम बात करेंगे कुछ और नए mode pack के बारे में जो future में आने वाला इस चैनल के उपर और अभी हमारे चैनल पे अप्लोड़ेट है नाव यह जूप मोटपेक है आप देख पा रहे हो यह mode pack है हमारे GTA 5 का एक बहुत ही जड़ा अच्छा वाला graphics mode pack जिसके अंदर यहापे आपको और भी बहुत सारी सूपर हीरो इसके देखने के लिए मिल जाती है उसके अलाव हमारा last version जो future में आने वाला है उसके बारने में बता रहा हूं जो last version GTA 5 का जो मैंने अप्लोड किया था यहापे आप देख पाऊगे कि यह जो गेम है इसके अंदर आपको पूरा GTA 5 का मैप देखने के लिए मिलता है लेकिन आप यहाँ पे कुछी एरिया में जा सकते हो उसके अलाव अगर आपको city side का gameplay चाहिए पूरा modpack चाहिए तो वह भी हमारे चैनल पे अप्लोड होने वाला है कुछ दिनों बाद और उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करके बै सब्सक्राइब को बनाके अपने फोन में खेलोगे विद पूरा मैप और उसके अलाव अपने करेक्टर के साथ में और सारी चीज़े आप जो NPC होती है non playable characters वह भी आपको देखने के लिए आप मिल जाएंगे काईस आज के वीडियो मैं आउट्रो देखे में वीडियो को फि सब्सक्राइब पर दीजिए उसके अलावा अगर आपने टेलिग्राम चैनल को सब्सक्राइब ना ही किया है हमारा टेलिग्राम चैनल भी है जिसमें काफी सारे सब्सक्राइबर्स यहाँ पर हमारे हो चुके है और उसके बाद में यहाँ पर जो हमारे टेलिग्राम पर आनिगाउट